हेलो स्टूडेंट, आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं ऑनलाइन क्लास में हमारे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को PRACTICE TEST PAPER जो कि पीडीएफ के माध्यम से मिला, तो वहाँ पे क्वेश्चंस क्या-क्या दिए गए, यानी कि पेपर नंबर 16 में क्या-क्या क्वेश्चंस दिए गए थे। क्वेश्चंस नंबर 1 क्या दिया गया था, निम्नलिखित में से कौन यहाँ पे बच्चा केरल के वर्तमान समय पर राज्यपाल है, ठीक है। और सीजीएल के अंदर भी क्वेश्चंस पूछा गया था, ठीक। तो वर्तमान समय पर केरल स्टेट के जो राज्यपाल है वो कौन है, तो आरिफ मोहम्मद खान, यानी कि इसका राइट आंसर क्या है आपका ए। अगला क्वेश्चन क्या रहा आपका, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया था, अमेरिका ने भारत को फोर्ब्स इंडिया के बच्चे जो आपके 20 लोगों की लिस्ट जारी करी थी, तो उसमें सबसे टॉप पे कौन था, ठीक है। अमेरिकी में यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका यूएस बेस्ड जब इंडियन बच्चा, ठीक है, यूएस बेस्ड यानी अमेरिका के अंदर जो अमेरिकी भारतीय हैं तो वो सबसे टॉप में कौन है आपके, हसन मिनाज, ठीक है। इनका नाम क्या बच्चा आपका, हसन मिनाज। यहाँ पे क्या है, टॉप 20 में पहले नंबर पर देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर, विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे स्थित है, तो ये है आपका किस पर, कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। अब विजयवाड़ा के साथ साथ यहाँ पे कृष्णा नदी का नाम आया, तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कृष्णा नदी पर एक सबसे महत्वपूर्ण जो डैम है आपका पूछा जाता है, नागार्जुन श्री सेलम, जो आंध्र प्रदेश राज्य के अंदर स्थित है। यानी क्वेश्चन पूछा जाता है कि नागार्जुन बांध कौन सी नदी पर है, तो ये कौन सी नदी पर आपका, कृष्णा नदी पर, आंध्र प्रदेश राज्य के अंदर। नेक्स्ट बढ़ेंगे, निम्नलिखित में से कौन भारत का बच्चा एक जुड़वा शहरों में से नहीं है, हुबली धारवाड़, कटक भुवनेश्वर, अहमदाबाद गांधीनगर, तो यहाँ पे आता है बच्चा आपका त्रिशूर। इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, त्रिशूर और तिरुवल्ला, ये दोनों के दोनों बच्चा आपके क्या हैं, जुड़वा शहर के रूप में नहीं जाने जाते, ट्विन सिटी के नाम से नहीं जाने जाते। कटक भुवनेश्वर जाना जाता है आपका, अहमदाबाद गांधीनगर जाना जाता है, हुबली और धारवाड़ ये जाने जाते हैं ट्विन सिटी के तौर पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 की ओर बढ़ेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर 5 क्या दिया गया कि कौन से शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपाधियां दर्ज की गई और उस पर उन्हें क्या कहा गया, भारत विजय के लिए भारत का नेपोलियन भी कहा गया है, इसी कारण पर, ठीक है। तो यहाँ पे स्मिथ के द्वारा उन्हें क्या कहा गया था बच्चा आपका, भारत का नेपोलियन का नाम दिया गया था। तो ये किसमें दिया गया है, प्रयाग स्तंभ लेख या इलाहाबाद स्तंभ लेख, जो किसके द्वारा, या प्रयाग प्रशस्ति किसके द्वारा लिखी गई, तो इनके दरबारी कवि हरिसेन के द्वारा लिखी गई। क्वेश्चन पूछा जाता है ये कि प्रयाग प्रशस्ति किसके द्वारा लिखी गई, तो हरिसेन के द्वारा लिखी गई। हरिसेन किसके दरबारी कवि थे, समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे, ठीक है। इन्हें संगीत प्रिय भी कहा जाता है, समझ रहे हो। इनके सिक्कों पर इनको वीणा बजाते हुए दर्शाया गया और समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 6 क्या दिया गया था आपके पास, यहाँ पे दिया गया था आपका भवाई और कालेबिया। ये क्या है बच्चा आपके, यानी कि ट्रेडिशनल डांस है, ठीक है। तो ये भवाई और कालीबिया जो आपकी ट्रेडिशनल डांस है, तो ये भारत के किस राज्य में इसकी उत्पत्ति मानी जाती है, ये कहाँ से ये शुरू हुआ था आपका? स्टेट है आपका राजस्थान, राजस्थान स्टेट के अंदर मानी जाती है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है। अब राजस्थान से मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस बताना चाहूंगा, जैसे भारत में सबसे ज़्यादा जो प्रवासी पक्षी आते हैं आपके, वो कहाँ पे आते हैं? तो आप लोगों को याद होगा कि घाना जो बर्ड सेंचुरी है, जीबीएस की बात करी मैंने, घाना घाना बर्ड सेंचुरीज में सबसे ज़्यादा क्या आते हैं? प्रवासी पक्षियाँ आती है, ठीक है। यानी यहाँ भारत में पूछा जाता है कि सार्वे साइबेरियन पक्षी के लिए जाना जाता है आपका, तो घाना बर्ड सेंचुरी जो कहाँ पे आपका राजस्थान के अंदर स्थित है। अगला क्वेश्चन से 2019 में जारी की गई पुस्तक के लेखक बताइए, पुस्तक का नाम क्या बच्चा आपका? The skeleton of God, ठीक है ना। क्या दिया गया बच्चा आपका? स्केलेटन ऑफ गॉड किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लिखी गई थी आपका साकेत मंजुमदार के द्वारा लिखी गई थी। किसके द्वारा लिखी गई थी? साकेत मंजुमदार के द्वारा ये बुक लिखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। यहाँ पे क्या दिया गया, क्रिकेट में दो अंतर्राष्ट्रीय हैट्रिक लेने वाले पहले भारतीय कौन है? तो क्रिकेट में बच्चा लगभग आपका दो किसके द्वारा? कुलदीप यादव, ठीक है। पहले भारतीय जो बने वो कुलदीप यादव। अब कुलदीप यादव को किस नाम से जानते हैं आप लोग? चाइना मैन के नाम से जाना जाता है। कुलदीप यादव को चाइना मैन के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि चाइना मैन बच्चा क्या आपका क्रिकेट के अंदर एक टर्म्स यूज होता है। क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनर कि चाइना मैन जो शब्दावली का प्रयोग होता है ये कहाँ पे होता है, तो इस टर्म्स का यूज किया जाता है कहाँ पे आपका क्रिकेट के अंदर, ठीक है। तो ये भी पूछा जाता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन बढ़ेंगे हम लोग, बिना निषेचन के एक फल का विकास होना ये क्या कहा जाता है? अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चा इसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है बच्चा आपका फॉरेंथोग्राफी कहा जाता है, ठीक है ना, पार्नेथोग्राफी कहा जाता है। बिना निषेचन के, बिना फर्टिलाइजेशन के यदि क्या हो रहा है बच्चा कोई, ठीक है, फ्रूट बन रहा है, फ्रूट फ्रूट का विकास हो रहा है, तो उसे क्या कहा जाता है आपका पार्थेनोकार्पी कहा जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। ईरानी मेजर, क्या अभी आप लोगों को याद होगा कि ईरान के जो मेजर थे बच्चा सुलेमानी, ठीक है, इनका क्या किया गया, इनकी हत्या कर दी गई थी, ठीक है। एक यहाँ पे क्या किया गया था बच्चा, एक ब्लास्ट में इनकी अमेरिकी सेना के द्वारा इनकी हत्या कर दी गई थी। तो कहाँ पे की गई थी, समझ रहे हो, ये इनकी हत्या अमेरिकी सेना के द्वारा कहाँ पे, तो बगदाद के अंदर, बगदाद एयरपोर्ट यानी कि इराक के अंदर इन्हें अमेरिकी सेना के द्वारा मारा गया था, ठीक है। ईरानी सेना प्रमुख थे, तो ये भी याद रखना। अब ईरान से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे मैंने आप लोगों को कई बार क्लासों में बताता हूँ कि दासत ए काबिर हो गया आपका, दासत ए बच्चा लूट हो गया, ये डेजर्ट कहाँ पे, ईरान के अंदर है। ईरान की जो करेंसी है उसे क्या कहा जाता है, या ईरान की पार्लियामेंट को क्या कहा जाता है, तो ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को क्लास में अच्छे समझाई हुई है, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया गया, जनवरी 2020 के अंदर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में कितने सदस्य थे? डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था सीजीएल में, न जाने कितनी बार बताया मैंने आपको, nine one eighty nine. IMF से क्यों पूछा कि आईएमएफ में।
सबसे लास्ट में कौन सा सदस्य जुड़ा, यानी 188 थे तो 189 हो गए, तो ये जुड़ा था आपका नोरू, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को बताया कि नोरू अगर पूछ लिया, अभी चर्चा में है, पूछ लिया कौन से कॉन्टिनेंट में है, तो आप लोगों को बताना है कौन से महाद्वीप में ये ओशनिया महाद्वीप या ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सबसे छोटी कंट्री है अकॉर्डिंग टू एरिया। तो इतने क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं, ठीक है। मैंने अभी बताया आपको आईएमएफ, आईएमएफ में टोटल मेंबर कितने हैं? 189। 189वां मेंबर कौन बना? नोरू। नोरू कौन से महाद्वीप में आता है आपका? ऑस्ट्रेलिया या ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में टोटल कितनी कंट्रियां हैं? 22 कंट्रियां हैं। 22 में सबसे बड़ा कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया, जिस कारण से आप लोग इसे ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट भी बोलते हैं। और सबसे छोटा कौन सा है? नोरू। समझ रहे हो? तो ये चीज़ें हमें समझनी होगी जब भी आप लोग इस पीडीएफ को प्रिंट आउट करें तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे नोट करें। इसी वजह से मैंने ये पहल शुरू करी है, समझ रहे हो। यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ, पीडीएफ आप लोगों को डेली दी जा रही है, ठीक है। पीडीएफ आप लोगों को बच्चा डेली दी जाती है, तो आप लोगों को क्या करना है, पीडीएफ को आपको लॉकडाउन के बाद डाउनलोड करना है, ठीक है। पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कीजिए। अच्छा, पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बच्चा, ठीक है। डेली के आप लोगों को 25 क्वेश्चंस मिल रहे हैं। इन पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड करने के बाद, डाउनलोड तो कर ही रहे हो आप लोग, डाउनलोड करने के बाद इसका प्रिंट निकालिए, ज़्यादा मुश्किल नहीं। 25 पेपर आप लोगों को महीने के मिल रहे, सॉरी 25 कोई पेपर आप लोगों को महीने के मिलते हैं, तो इसका अगर प्रिंट आउट कॉस्ट की बात करूं मैं तो मुश्किल से आपका 200 के आसपास आएगा। चार कॉपीज होती है तो 200 कॉपीज निकलेगी आपकी, तो 200 के आसपास इसका एक्सपेंस आएगा, आपका खर्चा आएगा, ठीक है। लेकिन आप लोगों को इसमें नॉन टेक या आपका बच्चा एग्जाम की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। साथ ही साथ जो भी क्वेश्चन है उनके साथ इंपॉर्टेंट आप लोग एक दो फैक्ट लिखिए कि सर ने ये क्वेश्चन पूछा था, क्यों पूछा, ठीक है। तो उससे जुड़ी हुई चीज़ें आप लोग अपने एंड पे भी नोट कर सकते हो। इससे बेहतर तरीका कुछ नहीं हो सकता किसी एग्जाम को क्वालिफाई करने का। आप किसी भी बुक को फॉलो कीजिए वो अलग चीज़ है, आप बेसिक चीज़ों को पढ़िए वो अलग चीज़ है, लेकिन एग्जाम को क्वालिफाई करने का सबसे बेहतर तरीका है। और इसका रिजल्ट आप लोग एग्जाम में जाके देखिए, अभी आप लोगों को आने वाले 4-6 महीने में ये सारी चीज़ें पता चल जाएगी कि इसका कितना बेनिफिट होगा। तभी तो आप लोग दूसरे को बताओ कि कैसे तैयारी की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, जनवरी 2020 में नई दिल्ली में एक क्या हुआ था बच्चा आपका, आइलैंड डेवलपमेंट एजेंसी ने क्या करा था, सबमिट हुआ था, ठीक है। मीटिंग हुई थी छठे नंबर की, छठी बैठक हुई थी। तो इसकी अध्यक्षता किसने करी थी, तो इसकी अध्यक्षता किसने करी थी, तो ये की गई थी भारतीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा की गई थी, ठीक है। जो भारत के गृह मंत्री है वर्तमान समय पर अमित शाह। तो आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि आइलैंड जो डेवलपमेंट एजेंसी के द्वारा अभी एक मीटिंग हुई थी, छठी मीटिंग हुई थी, तो ये जनवरी मंथ में आपका कहाँ पे, दिल्ली के अंदर ये मीटिंग हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन दो भारतीय अभिनेताओं का नाम बताइए जिन्हें छियासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया। तो ये दिया गया था किसे आपका, समझ लो यहाँ पे आयुष्मान खुराना उन्हें किसके लिए, अंधाधुंध के लिए, और विकी कौशल को किसके लिए, उरी मूवी के लिए, उरी द सर्जिकल स्ट्राइक जो मूवी थी बच्चा उसके लिए इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। पूर्व केंद्रीय मंत्री यानी कि कर्नाटक के पूर्व, अभी वर्तमान समय पर, ठीक है ना, पूर्व केंद्रीय मंत्री और कर्नाटक के पूर्व सीएम, यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा आपका डीवी सदानंद गौड़ा वर्तमान समय पर कैबिनेट मंत्री है, ठीक है। तो इनके पास कौन सा मंत्रालय है, 2020 में ये कैबिनेट मंत्री है, तो इनके पास कौन सा मंत्रालय है बच्चा आपका, तो याद रखना इनके पास कौन सा है, रसायन एवं उर्वरक, समझ रहे हो आप लोग, केमिकल एंड फर्टिलाइजर जो मिनिस्टर आपके वो कौन है अभी वर्तमान समय पर, ठीक है, सदानंद गौड़ा। निम्नलिखित में से किसे बंगाल के, यहाँ पे क्या कहा गया, बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है, फादर ऑफ द मुस्लिम, यहाँ पे क्या दिया गया, नेशंस की बात की गई कहाँ पे, बंगाल के अंदर, तो किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है आपका किसे, नवाब अब्दुल लतीफ़ खान को कहा जाता है, नवाब अब्दुल लतीफ़ खान को कहा जाता है। तो यहाँ पे बच्चा हम लोग जान सकते हैं, ठीक है, इन्होंने ऐसा क्या काम करा, तो बंगाल के अंदर यानी कि 19वीं शताब्दी के आसपास की अगर मैं बात करूं, यानी कि नाइनटीन सेंचुरी यानी 1870 के आसपास की बात करूं मैं, और समझ इसके दौरान और 81 के आसपास, नाइन एटीन एटी वन के आसपास इन्होंने क्या करा था, बंगाल के अंदर एजुकेशन को, मॉडर्न एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए, और जो मुस्लिम कम्युनिटी के जो लोग थे बच्चे उन्हें एजुकेशन के क्षेत्र में बढ़ावा देने के, वो उनको क्या लग रहा था कि बाकी लोगों से बच्चा आपका मुस्लिम कम्युनिटी क्या थी उस समय पे, ठीक है, पिछड़ रही थी। तो इन्होंने एक क्या करा था वहाँ पे एजुकेशन के लिए मॉडर्न एजुकेशन को बढ़ावा दिया था, जिस कारण से इन्हें क्या कहा जाता है, मुस्लिम पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है, कहाँ पे, बंगाल के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग, भारत के किस शहर को पूर्व का एथेंस के नाम से जाना जाता है, तो किस शहर को कहा जाता है, मदुरई शहर को कहा जाता है, ठीक है। अब मदुरई की मैं बात करूं तो मदुरई शहर में ही आपका क्या है, मीनाक्षी मंदिर है। मदुरई शहर को क्या कहा जाता है, त्योहारों का शहर भी कहा जाता है। दो अलग अलग चीज़ आपका, फेस्टिवल सिटी के नाम से किसे जानते हैं, मदुरई शहर को, यहाँ पे मीनाक्षी मंदिर भी है, ठीक है। उसके साथ साथ आप लोग याद रखना, फेस्टिवल और फेस्टिवल के नाम से त्योहारों का त्योहार किसे कहा जाता है, तो ये आता आपका हॉर्नबिल त्योहार। दो अलग अलग चीज़ है बच्चा आपका, ठीक है ना। हॉर्नबिल त्योहार जो नागालैंड में मनाया जाता है उसे क्या कहते हैं, फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल कहा जाता है, त्योहारों का त्योहार कहा जाता है। लेकिन फेस्टिवल सिटी के नाम से आप कौन सी जानी जाती है, तो त्योहारों का शहर मदुरई को कहा जाता है, ठीक। अगला क्वेश्चन से जॉन मेनार्ड कीन्स का नाम सभी ने सुना होगा, इकोनॉमिक थ्योरी दी गई थी इनके द्वारा, ठीक है ना। कीन्स इकोनॉमिक्स के बारे में बताया था इन्होंने, तो यहाँ पे ध्यान देना ये कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो कीन्स बच्चा कहाँ से बिलोंग करते हैं, ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। कीन्स कहाँ से बिलोंग करते हैं, इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जॉन जो मेनार्ड कीन्स थे इनके द्वारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है जो एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है। तो कीन्स की ये बुक आप लोग रट दीजिए, एग्जाम में पूछी जाएगी। इनके द्वारा जब बच्चे क्या दिया गया था, कीन्स सिद्धांत को दिया गया था, ठीक है। जेम्स जे एम कीन्स इनका नाम है। 1936 में इनकी एक बुक प्रकाशित होती है, समझ लो इनकी एक बुक क्या होती है, पब्लिश होती है, जिसका नाम क्या था, रट दीजिए बच्चा आप लोग, क्या नाम था इसका, जनरल, ठीक है, जनरल थ्योरी, इसे ध्यान देना, जनरल थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, general theory of employment, interest और क्या देखा गया था इसमें, मनी। समझ लो ये बुक पूछी जाती है, बहुत बार पूछी जाती है कि 1936 में पब्लिश हुई जो बुक थी general theory of employment interest and money, जो बुक लिखी गई थी ये किसके द्वारा लिखी गई थी, ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है। तो ये किसके द्वारा लिखी गई थी, जे एम कीन्स के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। तो इन्होंने क्या दिया गया था बच्चे, इन्होंने इंटरेस्ट रेट के बारे में बताया था कि हम लोग जो ब्याज की कीमत होती है इसके बारे में इन्होंने समझाया था, ठीक है। इस तरह से इन्होंने थ्योरी दी गई थी। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आई होगी, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन क्या दिया गया, किस यहाँ पे क्या दिया गया बच्चा, गृह मंत्री के द्वारा एक क्या की गई थी, कर्मोदय ग्रंथ नामक पुस्तक का विमोचन किया गया था। तो ये पुस्तक किया गया था, ठीक है। तो ये किस पे बच्चा आधारित है, तो अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो प्रधानमंत्री मोदी जी के जीवन पर आधारित है। और इसे जो किया पब्लिश किया गया था तो किसके द्वारा किया गया था, गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चंस पर, जो क्वेश्चंस आपके काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे बच्चा हमारे, ठीक है ना, जो हम लोगों ने अब तक पढ़े हैं, समझ रहे हो। तो यहाँ पे बच्चा क्वेश्चन नंबर 19 जो मिस हो गया, ठीक है, तो आपके पेपर में जो क्वेश्चन नंबर 19 दिया गया था वो क्या दिया गया था, क्वेश्चन दिया गया था बच्चा आपका कि 2019 में, ठीक है ना, आपको क्या दिया गया था कि 2019 में ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19, तो 2019 में ब्रिक्स सम्मेलन आपके कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपका ब्राजील के अंदर, समझ रहे हो। 2019 में ब्रिक्स सम्मेलन ब्राजील के अंदर हुआ था। इसमें पांच कंट्रियां ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है, जो कि 2009 में ये इस्टेब्लिश हुआ था। और इसके जस्ट बाद, ठीक है, इसमें क्या जुड़ा था, साउथ अफ्रीका इसका मेंबर बन गया था। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 20, जेलीफिश बच्चा कौन से फाइलम के अंदर आते हैं, तो ये निडेरिया में आता है आपका, यानी कि डी इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया, क्वेश्चन नंबर 21, इनमें से जो है बच्चा तीजन बाई, जिन्हें 2019 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, तो पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया तो, तो ये कौन से राज्य से बिलोंग करती है, तो कौन से राज्य बच्चा आपका, छत्तीसगढ़ से। क्वेश्चन नंबर 22, यहाँ पे जावरा जो नृत्य है बच्चा आपका बहुत ही ट्रेडिशनल डांस है बच्चा आपका, जाना जाता है, ठीक है। तो ये कौन से राज्य के अंदर, मध्य प्रदेश का काफ़ी महत्वपूर्ण जो चर्चित आपका एक क्या है डांस है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 23, सौरमंडल के ग्रहों के क्रम में मंगल और शनि के बीच में कौन आता है, ग्रहों के क्रम में बच्चा मंगल और शनि के बीच में, तो इस क्वेश्चन को समझे बच्चा, इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका, जुपिटर, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चंस का आंसर जुपिटर किस हिसाब से दिया मैंने, तो यहाँ पे बच्चा हमें कैसे जानना होगा, जो हमारा सोलर सिस्टम है, ठीक है ना, सोलर सिस्टम में मैंने आपको बताया था कि जो प्लानिट दिए गए, आठ जो प्लानिट दिए गए बच्चा, उनमें से ये किसके हिसाब से होगा, सन के डिस्टेंस से होगा, यानी कि सूर्य से कौन सबसे नज़दीक है और कौन सबसे दूर है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जब समझना होगा, सबसे नज़दीक की अगर इस बात करूँ मैं तो आपका कौन सा आएगा, मरकरी आएगा, ठीक है। उसके बाद कौन सा आएगा आपका, वीनस आएगा, ठीक। कौन सा आएगा बच्चा आपका, अर्थ आएगा। फिर कौन सा आएगा आपका, मार्स आ गया। मार्स के बाद कौन सा आ गया, जुपिटर आ गया। जुपिटर के बाद कौन सा आ गया आपका, सैटर्न आ गया, ठीक है। और सैटर्न के बाद आपका कौन सा आता है, यूरेनस हो गया। और यूरेनस के बाद कौन सा आ गया, नेपच्यून हो गया, ठीक है। तो ये आपके जो नौ ग्रह है बच्चा आपका, ठीक है, तो इस तरह से आपके क्या हो गए, यानी कि मार्स हो गया, वीनस हो गया, ठीक है, फिर अर्थ, फिर सॉरी बच्चा आपका, ठीक है, मरकरी है, मार्स नहीं है, ये आपका मरकरी यानी कि बुध ग्रह, ठीक है। उसके बाद वीनस आ गया आपका, फिर अर्थ हो गया, फिर आपका क्या हो गया, मार्स हो गया, फिर जुपिटर हो गया, सैटर्न हो गया बच्चा आपका, ठीक है। तो इसी तरह से हमारे ये आपके प्लानेट है, ठीक है, आठ जो नंबर सीक्वेंस में। नेक्स्ट बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 24 क्या दिया गया था, प्रसिद्ध विक्टोरिया टर्मिनल जो कि मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है, इसका निर्माण किस वर्ष हुआ था, तो इसका निर्माण हुआ था 1878-88 में। क्वेश्चन नंबर जो 25 दिया गया, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 में कहां पर आयोजित किया गया था, तो ये आयोजित किया गया था आपका कहां पे, असम के अंदर, ठीक है। न जाने मैंने कितनी बार आपको कोई क्वेश्चन बता चुका हूं। खेलो इंडिया, समझ बच्चा आपका क्या दिया गया, खेलो इंडिया यूथ गेम, इसका आयोजन 2018 में हुआ, 19 में हुआ और 20 में हुआ। 18 में दिल्ली में, 19 में कहाँ पर, पुणे महाराष्ट्र में, 20 में गुवाहाटी असम में हुआ। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आप लोगों को पेपर सेट पीडीएफ के माध्यम से मिला है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़े, साथ ही साथ आप सभी लोगों को बता देता हूँ, यदि आप लोग इस वीडियो को ऐप पे देख रहे हो तो आप लोगों को बच्चा क्या है, ऐप के अंदर हमारा जो हमारा एप्लीकेशन है बच्चा, ठीक है, ऐप के अंदर आप लोगों को चैट बॉक्स मिलता है। चैट बॉक्स में आप अपने रिपोर्ट भेज सकते हो, यानी कि आपको कहीं पे भी कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो वहाँ पे भेज सकते हो। यदि आप लोग इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हो तो यूट्यूब के अंदर आप लोगों को जो कमेंट्स बॉक्स दिया गया, कमेंट्स बॉक्स में अपने मार्क्स बताने, आउट ऑफ 25 आपके कितने मार्क्स आए, ठीक है, 25 में से कितने मार्क्स आए आपके, ठीक है। यदि आप लोग फेसबुक पे देख रहे हो तो फेसबुक के अंदर भी आप लोग कमेंट्स करके अपने मार्क्स बता सकते हो, ठीक है। जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो तो अपने मार्क्स कमेंट्स में जरूर बताएंगे। हाँ, जो बच्चा ऐप के अंदर इसे देख रहा है तो ऐप में बच्चा आप लोगों का ग्रुप क्रिएट हुआ है, तो ग्रुप में आप लोग अपनी जो भी शिकायत हो, जहाँ पे भी आप लोगों को डाउट लगता है तो वहाँ पे भेज सकते हो, या फिर आप लोग डायरेक्टली क्या कर सकते हो, मैंने आप लोगों को बताया कि कई बच्चे ऐसे भी होंगे जो डायरेक्टली इसे पब्लिश वीडियो को देख रहे होंगे, ठीक है, यूट्यूब के अंदर, तो उन्हें इसकी पीडीएफ कहाँ से प्राप्त करनी है उनके लिए बच्चा सवाल हो जाता है, ठीक है। कई सारे मैं शिकायत देख रहा हूँ बच्चों की, तो उन्हें पीडीएफ कैसे मिलेगी तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, eight double zero six two one one five two one, इस नंबर पर आप मुझे मैसेज करिए कि आप लोगों को पीडीएफ कैसे प्राप्त होगी, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, यदि आप लोग एप्लीकेशन से प्राप्त करना चाहते हो तो एप्लीकेशन से कैसे होगा, डायरेक्टली आप लोग व्हाट्सएप ग्रुप से करना चाहते हो तो कैसे होगा, और टेलीग्राम ग्रुप से करना चाहते हो तो कैसे होगा। आप डायरेक्टली मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए तो मैं आप लोगों को बता दूंगा कि आपको कैसे पीडीएफ को प्राप्त करनी है, कौन से ग्रुप को ज्वाइन करना है। तो बच्चा आज का लेक्चर मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ, फिर मिलेंगे हम लोग पेपर SET-17 में। साथ ही साथ आप लोग अगर अब तक वीडियो को आप लोगों ने लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। साथ ही साथ बच्चा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर अब तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, क्योंकि जितने भी बच्चे प्रैक्टिस पेपर देते हैं उनमें से सिर्फ और सिर्फ 50% बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, Engineer Academy Dehradun online classes Play Store पे मिलेगा आप लोगों को, वहाँ से आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।